आपके जीवन में परमेश्वर को छोड़ कोई प्रात्मिक्ता नहीं रखता हर एक शेत्र में जो आपकी लाइफ से जुड़ा हुआ है परमेश्वर प्रतम स्तान ठेड़ता है आपकी लाइफ में योजना है कितनी भी क्यों ना हो येश्व मसी आपकी लाइफ का सेंटर पॉइंट ठेड़ता है येश्यू को लेकि आपकी लाइफ में कोई समझाता नहीं होता सारी चीज़े साइड पे हैं परमेश्वर प्रथम है आपके लिए दुनिया प्रभु के लिए आपको छोड़ रही है आपको परवाह नहीं होती एक ही चीज़, परमेश्वर आपके लिए प्रात्मे करें प्रेश्वर आपको खीटता है, समझौता कर ले, लोग छोड़के जा रहे हैं, क्या बनेगा, अकेला रहके तु क्या करेगा तेरे परिवार साथ में नहीं, रिष्टदार साथ में नहीं, तेरे पडोसी साथ में नहीं, क्या करेगा येश्वर के पीछे चलके जो चीज़ें आपको गिराने की आप उनका इंकार करते हो आप येश्यू के लिए दुख उठाने के लिए सोचते नहीं हो रोते नहीं हो, गुड़ कुड़ाते नहीं हो पर आप तयार रहते हो, आप अनन्दित होते हो परभू को सीमित ना करो, बस मेरा काम बन जाए मेरा बच्चा कैनेडा चला जाए, मेरा बिजनेस चल पड़े परभू को सीमित ना करो, अपने आप को समर्पित करना परमेश्षुड को ये दूसरे लोग, जब शेतान से वाचाएं बानते हैं, समझ रहे हो इसी लिए परमेशर के अधीन हो जाओ और शेतान का सामना करो तो वे तुमारे पास से भाग निकलेगा अपने आपको प्रबु को दे देना, पूरी जीती से समर्पित कर देना, और फिर शतान का सामना करना वो तुमारे पास से भाग जाएगा, बात यहां पर अगर शतान आपकी लाइफ से भाग ने रहा, अपने अपने आपको प्रबु के अधीन नहीं किया हूँ, तहले क्या वचन प्रभू बोल रहा है प्रभू के अधीन हो जा अश्यतान का सामना तो है पर प्रभू के अधीन नहीं है प्रभू को समर्पित नहीं किया हुआ है आपका समर्पन जब तक नहीं होता आप बड़ात्री को नहीं देखते हो मेरी इच्छा नहीं प्रभू तेरी इच्छा और फिर आप शेतान का सामना कर रहे हो क्या हो रहा है आप बचाव पा रहे हो शेतान आता है किस किस काम के लिए शेतान आता है चोर आता है चोरी करने नाश करने और घात करने और जब शेतान आ रहा है मुझे मारने के लिए घात करने के लिए मन तो सब वस्तों से अधिक धोका देने वाला होता है उसमें असाध्या रोग लगा है उसका भेद कौन समझ सकता है मैं यहोवा मन की खोचता और हिर्दय को जांचता हूँ ताकि प्रतेक जन उसके चाल चलन के अनुसार अर्थात उसके कामों का फल दू आपने कितना समर्पित किया हुआ है परमेश्रत को वो जानता है यहोवा मन को खोचता है हिर्दय को जांचता है ताकि प्रतेक जन को उसकी चाल चलन चाल चलन मतलब उसके समर्पन के अनुसार अर्थात उसके कामों का फल दू आपके समर्पन का एक फल है आपके समर्पन में एक जीवन है जब एक बीच जाता है अंदर बहार क्या निकलता है फल निकलता है जब एक बीच मर रहा है तो फल बहार निकल रहा है इसी रिती से जब हम अपने आप में मरते हैं अपने आपको पून रिती से परमेश्वर को देते हैं क्या होता है हम फल को देखते हैं आपके सारे स्कूल के क्लासमेट्स कुछ गलत कर र कि आपनी स्टाम यॉसके बाद भी आप समझ्हौता नहीं कर रहें परना प्रीक्त रे प्रेशर में आखे अप गलत कदम नहीं उठाथे योग प्रेशर बना रहे हैं आपके घर वाले आपके साथ वाले त데 ककत हैं पाटी तो हैं एक रळीक्त तो तूट जाएं पर आप समझाता नहीं करते चाहे लोग आपको छोड़ के चले जाएं पर आप समझाता नहीं करते आपका परिवार आपको छोड़ दे पर आप मसी के लिए एक समझाता नहीं करते हालेलुया ये मरना है अज अब मरने की बात कर रहे हैं परमेश्वर को समर्पित करना, ये मरना, अलग ताई, अलग होना, संसार के सिस्टम से पिप्रीत होना, परे होना, ये संसार ये अभी लाशा है, आज जिनका पीछा कर रहे हो, अपने प्राण को बचा रहे हो, एक दिन मर जाओगे, क्या लिखा है, ये संसार मिट जाएगा, अज जिनके पीछे चल रहे हो, आप मरनी रहे, आप अपने प्राण को बचा रहे हो, करना क्या चाहिए था, इन चीजों को त्याक के मरना था, पर आप क्या कर रहे हो, मरनी रहे, पर इन चीजों के पीछे जा रहे हो, अपने प्राण को बचा रहे हो, इन अभी लाशाओं के पीछे जाके क्या होएगा ये संसार और अभिलाशाएं जिनके पीछे अपने आपको लेके जा रहे हो ये दोनों मिट जाएंगे दोनों खतम हो जाएंगे तो जिन चीजों के लिए अपने प्राण को बचाया वही चीजें आपको नाश करतेंगी परैंतू जिसने अपने आपको मारा जिसने अपने आपको खतम किया जिसने उन चीजों का इंकार किया जो परमेशूर की इच्छा पर चला वो सरवदा बना रहेगा वो जीवन को पाएगा वो भपातायत को पाएगा ये शियु के सामर्ती नामसे क्लियर हो रहा है क्या मरना है चीजों से अलग होना यह आप मरना पाकि हम जीवन को पाएं हम जीवन को पाएं अमेन प्रभू की इच्छा पर चलता है वो सरवदा बना रहेगा इबरानी बारा उसका एक इसकारण जब कि गवाओं का ऐसा बड़ा बादल हमें गेरे हुआ है तो आओ हम हर एक रोकने वाली वस्तू और उलजानने वाले पाप को दूर करके वो दोड़ दोड़ें जिसमें हमें दोड़ना है धीरच से दोड़ें रोकने वाली वस्तूओं को दूर करना है मरना है अपने आप में इसे रोक रही है अब उन्हें परे कर रहे है बाप को तो दूर करना ही करना है पर साथ में रोकने वाली वस्तूओं को भी करना है इसी नहीं है असान नहीं है इतरे टाइम सो जो चीज चुड़ी हो असान नहीं है पर अब मर के को छोड़ते हो त्याकते हो अब मरते हो जब तक मैं जीवेत हूँ तो ये पकड़ा हुआ है थामा हुआ है जाने नहीं दे रहा और अगर एक मरा हुआ व्यक्ति पकड़ सकता है क्या अब समझ रहे हो मरा हुआ व्यक्ति नहीं पकड़ सकता है तो आप अपने आ जो अनन्त काल का प्रभु येश्यू के साथ स्वर्ग में है। आमेन! किसी नही प्रभु येश्यू स्वर्ग श्रीण से रभु येश्यू के साथ स्वर्ग येश्यू एट प्रता रता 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 है।